Realme Narzo budget series में काफी कॉम्पिटिटिव फोन्स लॉन्च करते हैं मार्केट में एंड ऐसे ही कुछ अंडर 20,000 एक फ्रेश डिजाइन के साथ Realme Narzo 60 5G launch किया था। इस फोन को यूज करते हुए 21 दिन से ज्यादा हो चुके हैं, तो काफी एक अच्छा आइडिया लग चुका है इस फोन के बारे में। एंड आज के इस वीडियो में बिल्कुल भी मैं शर्माने नहीं वाला, जो भी फैक्ट्स है इस फोन के बारे में एकदम क्लियर कट बताऊंगा। तो if you are new to the channel you know what to do, और वीडियो फॉर एनी रीजन पसंद आ गया तो सब्सक्राइब भी कर देना। Realme Narzo 60 5G के बॉक्स में तो कोई कमी नहीं छोड़ी है, SIM ejector, charger, cable, cover, phone सारी चीजें इंक्लूडेड है। फिलहाल तो ये अमेज़न पर सेवनटीन ट्रिपल नाइन के प्राइस पर अवेलेबल है, इसका जो बेस वेरिएंट है। और मेरे हिसाब से अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज एक बहुत ही कॉम्पिटेटिव स्पेस है जहां सारे कंपनीज एकदम तगड़े से तगड़े फोन्स लॉन्च कर रहे हैं। और ऐसे केस में यहाँ पर सिर्फ एक सिंगल 64 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, विच शोज realme का पूरा का पूरा ध्यान इसके डिजाइन पर था। एंड आप लोग आर्ग्यू कर सकते हो कि ये लेंस वैसे भी उतने खास फोटोज नहीं निकालते हैं, बट then बहुत लोगों को अल्ट्रा वाइड एंगल का जो फोटो होता है, एकदम अग्रेसिव लुकिंग फोटोज जो होते हैं वो काफी ज्यादा पसंद आते हैं। And if you are one of them, this phone is not for you. हाँ, बट इसका मतलब ये नहीं वीडियो को छोड़ के जाओ, एंड तक प्लीज पूरा देखना। एनी how phone की बात करेंगे तो I love the look and feel of the device, and मैं तो कहूंगा ये अंडर ट्वेंटी थाउजेंड सबसे best looking and best design वाला फोन बन सकता है। इसके बैक साइड में आपको वीगन लेदर फिनिश मिलता है, तो यहाँ पर कोई बैक साइड में फिंगरप्रिंट नहीं होगा या फिर कोई स्मजेस आपको नहीं दिखेंगे, तो फोन काफी हद तक क्लीन रहता है। बस इसका जो कैमरा मॉडल है वो कभी-कभी थोड़ा सा डर्टी हो जाएगा अगर आप उसको छूते हो तो। फोन की साइज की बात करेंगे तो वो भी बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है। यहाँ पर डिस्प्ले साइज भी एकदम ज्यादा बड़ा नहीं है एंड इसका वेट अंडर 200 ग्राम से तो हाथ में पकड़ने के लिए भी काफी कंफर्टेबल रहता है। एंड हैवी फोन होने की वजह से आपका जो हाथ दुखने लग जाता है वैसा कोई इशू आपको यहाँ पर फेस नहीं होगा। मेरी मानो तो सिंगल हैंड यूजेज के लिए एकदम परफेक्ट फॉर्म फैक्टर इसका, और एक हाथ से इजीली नोटिफिकेशन पैनल तक भी पहुंच सकते हो। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर तो जैसे अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के सेगमेंट में खो ही गया था, बट narzo 60 5G में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, जो मेरे टेस्टिंग में तो काफी एक्यूरेट लगा मुझे। और इस फोन का एमोलेड डिस्प्ले जो है वो भी काफी अच्छा है। Day to day phone use करते वक्त मेरा ध्यान बार बार इसकी बड़ी चिन पर जा रहा था, सिग्निफिकेंटली बड़ी है as compare to the other competitors. It is not ugly as such but it's noticeable. And ये एक बहुत ही सब्जेक्टिव बात है, तो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि आपको इससे कितना फर्क पड़ता है। तो फिर आपका प्रेफरेंस मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको बड़ी चिन पसंद है या छोटी चिन। बट एक बात मैंने नोटिस की, अगर यूट्यूब पर 4K वीडियो प्ले करने जाते हैं तो 1440p के ऊपर रेजोल्यूशन प्ले नहीं होता है, तो ये चीज ध्यान में जरूर रखना। बट यूट्यूब प्लेबैक में जितने भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो सारे ऑप्शंस विदाउट लैग प्ले हो जाते हैं। नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, हॉटस्टार अगर आप ज्यादा कंज्यूम करते हो कंटेंट तो वाइड वाइन एल वन आपको मिल जाता है, जिसकी वजह से एकदम फुल एच डी कंटेंट स्ट्रीम कर पाओगे। जब यूज करना मैंने स्टार्ट किया तो मुझे लगा था कि इसमें जो सिंगल स्पीकर है वो थोड़ा सा दिक्कत देगा, बट टू माई सरप्राइज ये बहुत ही लाउड स्पीकर है। इवन इंडोर्स में काफी रूम फिल हो जाती है साउंड से, एंड आउटडोर्स भी अगर आप ट्रैफिक में यूज कर रहे हो तो उतनी ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। एंड वैसे भी म्यूजिक सुनने के लिए इसमें स्पॉटिफाई आपको प्री इंस्टॉल मिलता है। पर अगर आपको लाउड स्पीकर पर गाना सुनना पसंद है तो ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा इस फोन के साथ, क्योंकि मुझे ऐसा लगा इसका जो स्पीकर है उतना म्यूजिक सेपरेशन नहीं दे पा रहा है। बट आपको three point five M M jack मिलता है तो हेडफोन्स डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा। बाकी अगर आप शोज देखते हो, मूवीज देखते हो जिसमें डायलॉग वगैरह ज्यादा होता है, तो ऐसे केस में क्लैरिटी काफी ज्यादा अच्छी है। And for the price point I will say आप स्पीकर पर आराम से मूवी, शोज, नेटफ्लिक्स वगैरह देख सकते हो। मेरा एक स्पेसिफिक कंप्लेंट इसके सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है। अ, अच्छा चलो कंप्लेंट नहीं कह सकता, बट इसका जो ऐप ड्रॉअर है वो ओपन होने के बाद कीबोर्ड खुल जाता है, जो थोड़ी सी ऐसा फीलिंग देता है कि फोन लैग कर रहा है। It is just a simple setting जो आप ऑफ कर सकते हो। वैसे तो आपको यहाँ पर Realme UI 4.0 pre install मिलता है विद Android 13 एंड उसी के साथ में आपको 17 ऐप प्री इंस्टॉल मिलते हैं, जिसमें बहुत सारे गेम्स भी है, कुछ यूजफुल एप्लीकेशंस भी है जो आप डे टू डे यूज करोगे, and hot apps and hot games जैसे कुछ यूजलेस चीजें हैं, बट ये सारी चीजें आप इजीली अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। पर्सनली मैं बात करूँ तो Realme UI 4.0 जो है वो मुझे बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज लगता है। जैसे नोटिफिकेशन पैनल के क्विक टाइल में आपको एक डेडिकेटेड म्यूजिक कंट्रोल सेटअप मिल जाता है और आप वहीं से आउटपुट भी सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको स्पीकर्स में प्ले करना है या फिर हेडफोन में। And the best part is आप इनको पर्सनलाइज भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर स्क्रीनशॉट ऑप्शन आपको मिलता है, जिस पर लॉन्ग प्रेस करने से आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको पार्शियल स्क्रीनशॉट लेना है या फिर स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट लेना है। अगर आपको फोटोज या वीडियोज हाइड करने हैं, प्राइवेसी के लिए आपको बहुत सारे features मिल जाते हैं जिसमें आप ऐप लॉक कर सकते हो या फिर फोटोज या वीडियोज को हाइड कर सकते हो। एंड इसका एक काफी अच्छा फीचर लगा मुझे कि आप फिंगरप्रिंट पर लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप डायरेक्टली क्विक ऐप लॉन्च कर सकते हो, जैसे कि किसी का चैट लॉन्च कर दिया या फिर आपका फेवरेट म्यूजिक प्लेलिस्ट एकदम क्विकली ओपन हो जाएगा। वैसे तो आपको यहाँ पर दो साल के मेजर एंड्रॉइड अपडेट्स प्रॉमिस किए हुए हैं, तो एंड्रॉइड 15 तक का सपोर्ट आप इस फोन के साथ एक्सपेक्ट कर लेना। सो बात करते हैं performance के, एंड यहाँ पर आपको Dimensity 6020 processor मिल जाता है। ये एक सेवन एन एम वाला प्रोसेसर है, तो यहाँ पर efficiency as compare to other chipset थोड़ी सी आपको कम मिल सकती है। एंड टू बी ऑनेस्ट ये फोन मुझे ज्यादा गेमिंग सेंट्रिक नहीं लगा, मतलब performance सेंट्रिक अगर आपको टास्क करने हैं, जैसे कि अगर आपको वीडियो एडिट करना है फोन पर या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग करनी है फोन को यूज करके, तो उतना ज्यादा आपको स्मूथ एक्सपीरियंस शायद ना मिल पाए, but then normal day to day task जो है वो इजीली हैंडल हो जाएंगे। इसमें मैंने बहुत सारे सीपीयू टेस्ट भी किए, जैसे कि सीपीयू थ्रॉटलिंग में इसका काफी ज्यादा स्टेबल है प्रोसेसर, इतना जल्दी गर्म नहीं होता, थर्मल्स इसके काफी अच्छे हैं, तो एकदम हीट मैनेजमेंट है, एकदम इजीली कर लेता है, जिसकी वजह से थ्रॉटलिंग टेस्ट में एकदम ग्रीन साइड ही रहता है चार्ट। इसके Geekbench and AnTuTu scores आप स्क्रीन पर देख ही सकते हो। narzo 60 में और एक चीज अच्छी है कि यहाँ पर आपको बेस वेरिएंट ही वन ट्वेंटी एट जीबी का मिल जाता है। अगर मैं क्विकली इसके स्पेसिफिकेशन चेक करूँ सो फोन में आपको L P D D R X four RAM मिल जाती है, which is fast enough and इस प्राइस पॉइंट में it is decent only. Real time usage की बात करूँ तो गेम्स अच्छे से चल जाते हैं। कैजुअल गेमिंग करना चाहते हो आधा एक घंटा तो एकदम आराम से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं देगा। फोन में आपको स्मूथ प्लस अल्ट्रा के बीजीएमआई सेटिंग्स मिल जाते हैं एंड एसफॉल्ट एट वगैरह हाई ग्राफिक्स पर एकदम इजीली चल जाएंगे। यूआई performance की बात करूंगा तो यहाँ पर ऐप स्विचेस इजीली हो जाते हैं। मैं कहूंगा ठीक ठाक एप्लीकेशंस बैकग्राउंड में मैनेज कर लेता है ये, एंड यूआई काफी हद तक ऑप्टिमाइज होने की वजह से it is a very smooth experience. Phone के नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी के बारे में अगर कुछ कमेंट करूं तो ये फाइव जी फोन है, इसमें सारे आपको इंडियन जो बैंड्स है वो सपोर्टेड मिलते हैं। एयरटेल जियो दोनों भी सिम कार्ड में फाइव जी एकदम आराम से चल जाएगा। इसके मैंने फाइव जी स्पीड टेस्ट भी कुछ किए तो आपको जो रिजल्ट है वो स्क्रीन पर मैं दिखा दूंगा। कॉल्स की बात करेंगे तो कनेक्टिविटी अच्छी रहती है, एज सच कॉलिंग में उतना ज्यादा दिक्कत फेस नहीं हुई, बट यहाँ पर आपको गूगल डायलर मिलता है, सो ऑब्वियसली आप कॉल रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे इस फोन में। एंड अगर आपको कॉल रिकॉर्डिंग करनी है तो आपको कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन पर डिपेंड करना पड़ेगा, but that I do not recommend. Let's quickly talk about the camera. And यहाँ पर जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था 64 मेगापिक्सल का आपको एक प्राइमरी लेंस मिलता है। सिंगल लेंस है तो यहाँ पर आप जूम नहीं कर सकते, आपको यहाँ पर टू एक्स तक का डिजिटल जूम मिलता है। पोर्ट्रेट मोड अच्छा है, एज डिटेक्शन हो जाता है एकदम अच्छे से। कुछ कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियोज होंगे जैसे अगर कोई झाड़ की फोटो खींच रहे हो तो कभी कभार ये एज मिस कर देता है, बट ओवरऑल अगर आप एक इंसान सब्जेक्ट की फोटो क्लिक कर रहे हो then it does a pretty good job. Selfies की बात करेंगे तो मुझे कभी कभी ऐसा लगा कि थोड़ा सा स्किन टोन यहाँ पर बेटर हो सकता था। आपको यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। अगर फोटो जूम करके देखो तो अच्छे डे लाइट कंडीशन में भी थोड़े से ग्रेन्स नोटिस होते हैं एंड इंडोर का जो performance है उसमें जो स्किन टोन है वो थोड़ी सी बेटर हो सकती थी। रियर कैमरा की बात करेंगे तो आउटडोर कंडीशंस में एकदम अच्छे फोटोज निकाल के देगा। कलर्स ऑन पॉइंट है, आपको यहाँ पर डायनामिक रेंज अच्छी मिल जाती है। बट एक चीज ध्यान में रखना, एचडीआर को ऑन करने के बाद ही फोटो क्लिक करना। एचडीआर अगर ऑन नहीं होगा तो बैकग्राउंड ओवर एक्सपोज रहता है। कैमरा मोड्स की बात करें तो कुछ इंटरेस्टिंग मोड्स मुझे लगे, जैसे कि टिल्ट शिफ्ट मोड है जिसमें एकदम क्लोजअप शॉट्स बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही सुंदर तरीके से दिखते हैं। फिर आपको एक फिल्म मोड मिल जाता है जो एक लंबा फॉर्म फैक्टर में शूट करने में हेल्प करता है। और एक फीचर मुझे जो बहुत ज्यादा यूजफुल लगा is the group portrait. Basically portrait photos जब आप क्लिक करते हो तो एक इंसान फोकस में रहता है, बाकी सब ब्लर हो जाते हैं। ग्रुप पोर्ट्रेट में जितने भी सारे ह्यूमन सब्जेक्ट्स होंगे वो सारे फोकस में रहेंगे एंड सिर्फ जो बैकग्राउंड होगा वो ब्लर होगा। वीडियो की बात करेंगे तो ई I S यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, यू नो स्टडी रखना पड़ेगा सो दैट स्टेबल वीडियोस निकले। भागते वक्त वीडियोस लेना मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। एंड आपको यहाँ पर ten eighty P thirty F P S तक की वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट मिलता है, तो that's one thing to remember. Realme Narzo 60 की बैटरी की बात करेंगे तो 5000 mAh की आपको बैटरी मिल जाती है, बड़ी बैटरी मिलती है, price considering it is good. 33 watt का फास्ट चार्जर मिलता है आपको बॉक्स के अंदर। एंड अगर मैं डे टू डे यूजेज की बात करूंगा तो दिन भर के यूज के बाद आराम से 30 से 40% बैटरी बच जाती है। इसमें मान लो मैंने calling, texting, social media, games खेलना, मूवीज एंड टीवी शोज वगैरह देख देख के कुछ ऐसा ही यूजेज रहा था मेरा। बट 33 वॉट का चार्जर होने के बाद भी इसके जो चार्जिंग स्पीड है वो थोड़ा सा यहाँ पर काफी लंबा लग जाता है। अब टेक्निकली देखिए तो realme एक ऐसा ब्रांड है जिसने 240 वॉट्स की चार्जिंग भी लॉन्च की थी, तो कंसिडरिंग दैट यहाँ पर चार्जिंग स्पीड काफी ज्यादा इंप्रूव एंड ऑप्टिमाइज की जा सकती है। एंड आई होप अगर ये सॉफ्टवेयर से फिक्स हो जाए तो काफी अच्छा रहेगा। बट फ्यूचर में होने वाली चीजों से हम लोग जज नहीं करते इस फोन को। अभी जो है वो दो से ढाई घंटा लगता है चार्ज करने के लिए, तो ये एक मुझे थोड़ा सा डाउन साइड लगा इसका। क्या आपको Realme Narzo 60 5G खरीदना चाहिए? मेरे हिसाब से, मेरी मानो तो ये फोन उनके लिए बहुत अच्छा है जिनको फोन का डिजाइन मैटर करता है, जिनको एक अच्छा खासा दिन भर चलने वाला फोन चाहिए, जिनको एक अच्छा डिस्प्ले चाहिए एंड फिंगरप्रिंट स्कैनर यूज करना एक प्रायोरिटी है, और वो लोग जो एकदम हेवी गेमिंग नहीं करना चाहते बट कैजुअल कभी कभार खेल लिया तो खेल लिया, तो इफ दैट इज यू आप इस फोन को कंसिडर कर सकते हो। इफ नॉट देन काफी सारे ऑप्शंस हैं मार्केट में, उस पर भी काफी जल्दी वीडियोस आएंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना for more such content. And for any reason आपको पसंद आता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो कि क्या पसंद आया क्या नहीं पसंद आया। एंड हाँ, 30 मिनट गैंग कमेंट करो, वीडियो लाइव होते ही पहले 30 मिनट्स में लोगों को रिप्लाई करता हूँ, उनको बताता हूँ सारी चीजें। And thank you so much for giving me time watching this video. इसमें signing off, you watching Elementec and I will catch you in the next one. Bye.